आज हम अपने रसोई में बनाएँगे पनीर मसाला, बट ये हम बनाएँगे बिना लहसुन प्याज के यूज़ किए हुए। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
हेलो एवरीवन, मैं नीलू स्वागत करती हूँ आप सबका अपने चैनल Nilu's Creativities में।
मसाले के लिए हमने ले लेना है सबसे पहले दो टमाटर, एक टुकड़ा हम लेंगे अदरक का, चार से पाँच हरी मिर्च लेंगे, जैसा तीखा आपको रखना हो। और फिर हम इसमें ऐड कर लेंगे दो लाल मिर्च, आप चाहे तो लाल मिर्च पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, यहाँ पर नहीं पीसना चाहे तो नहीं पीसे। और इसके साथ ही हम इसमें लेंगे Makhana, यहाँ पर मैंने एक कप लिया है, इसे मैंने रोस्ट करके लिया है अच्छे से। और हम लेंगे यहाँ पे 400 ग्राम Paneer. Paneer को छोटे बड़े PC's में आप कट कर सकते हैं जैसा पसंद हो। तो टमाटर को हम पीस लेंगे, उससे पहले हम मखाने को पीस लेते हैं। इसे अच्छा सा पाउडर बना लेंगे हम, बिल्कुल बारीक सा। और फिर टमाटर के पेस्ट को भी हम पीस कर रेडी कर लेंगे। तो टमाटर का पेस्ट भी अब पीस कर रेडी हो गया है। तो अब हम चलते हैं सब्जी बनाने की तरफ। तो हमने एक कढ़ाई में एक चम्मच के करीब बटर ऐड किया। बटर को हमें अच्छे से फैला लेना है चारों साइड। यहाँ पे मैंने बटर से Paneer को फ्राई किया, आप चाहे तो घी से भी फ्राई कर सकते हैं या फिर नॉर्मल ऑयल से भी कर सकते हैं, बट बटर या घी से करने से सब्जी का टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा आता है। तो हमें यहाँ पे Paneer को बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, कलर वलर कुछ भी चेंज नहीं करना है, बस हमें बटर के साथ इसे एक मिनट सौटे कर लेना है, जिससे कि हल्का सा बस Paneer गर्म हो जाए, बस हमें इतना ही इसे भुनना है। और इसी टाइम पे हम इसमें एक कप पानी डाल देंगे। इस तरीके से करने से Paneer आपको सब्जी में बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो जाता है, मतलब इतना ज़्यादा Paneer सॉफ्ट हो जाएगा कि आप अगर एक बार इसे बना कर देखेंगे तभी आपको समझ में आएगा। Paneer को हम निकाल के साइड भी कर देंगे और अब हम ग्रेवी रेडी करेंगे। तो ऑयल में मैंने यहाँ पे तड़के के लिए थोड़ा सा डाला जीरा और थोड़े से डाल देंगे खड़े गरम मसाले, दालचीनी, लौंग, काली मिर्च, यहाँ पर चाहे तो बड़ी इलायची भी डाल सकते हैं, मैंने नहीं डाला है। और साथ में हम डाल देंगे एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जाएगा जीरा पाउडर, साथ में एक चम्मच हम डाल देंगे हल्दी पाउडर। और मसालों के साथ ही जो मसाला हमने पीसा है वो भी डाल देंगे और इस मसाले को जल्दी से ढक देंगे क्योंकि ये मसाला चटकता बहुत है। तो जब दो मिनट के बाद जब ये थोड़ा सा नॉर्मल हो जाए तब हम इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से। और इसमें हम एक चम्मच Garam masala ऐड कर देंगे, साथ में ऐड कर देंगे नमक। नमक आवश्यकता अनुसार डालें। और हम यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च एक चम्मच ऐड करेंगे। कश्मीरी लाल मिर्च तीखी नहीं होती, बस कलर के लिए। और फिर हम इसे ढककर एक से डेढ़ मिनट के लिए भून लेंगे। ये मसाला बहुत जल्दी भुन जाता है, इसे भुनने में ज़्यादा टाइम बिल्कुल भी नहीं। इसे और ज़्यादा स्मूथ बनाने के लिए इसमें दो चम्मच ऐड करेंगे Malai. ये फ्रेश Malai, बस दो दिन की निकाली हुई Malai है, दूध के ऊपर जो लगती है Malai वो मैंने निकाल के रखा है फ्रिज में, वही ऐड करना है। और फिर हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा Kasuri methi, जिससे कि सब्जी में टेस्ट और भी अच्छा सा आ जाए। और साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे जो हमने Makhana पीस कर रखा था पाउडर फॉर्म में, वो हम इसमें ऐड कर देंगे और एक मिनट के लिए हम इसे भून लेंगे। आप इस सब्जी में अभी ऑयल थोड़ा ज़्यादा दिख रहा है, बट बाद में हम इसे ऑयल निकाल लेंगे। तो अब हम यहाँ पे एक कप पानी ऐड कर देते हैं क्योंकि मसाला हमारा ऑलमोस्ट भुन चुका है।
पानी ऐड करने के बाद हम इसे ढककर एक से दो मिनट के लिए पकाएँगे ताकि मसाला अच्छा सा स्मूथ हो जाए। अब हमारा मसाला अच्छे से भुन चुका है और देखेंगे तो मसाले ने ऑयल बिल्कुल साइड अलग कर दिया है। इस टाइम पे चाहे तो आप सारा ऑयल इसमें से निकाल सकते हैं, बस बिना ऑयल के आपकी सब्ज़ी भी रेडी हो जाएगी। पर हम सारा नहीं निकालेंगे, थोड़ा सा निकाल लेंगे, बाद में इसे डेकोरेशन के लिए यूज़ कर लेंगे या फिर दूसरी सब्ज़ी के लिए भी आप यूज़ कर सकते हैं। और हम थोड़ा ऑयल रहने देंगे ताकि सब्ज़ी में ऑयल का टेस्ट बना रहे। फिर हम इसमें Paneer डाल देंगे, जो Paneer हमने पानी डाल के रखा हुआ है वो हम इसमें डाल देंगे। और देखेंगे आप कि Paneer बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो चुका है। Paneer सॉफ्ट ही होते हैं, बट इस तरीके से करने से Paneer और भी ज़्यादा लचीला एकदम सॉफ्ट हो जाता है। तो बस Paneer डालने के बाद हम इसे ढककर पाँच से सात मिनट के लिए बिल्कुल मीडियम टू लो फ्लेम पर पका लेंगे, ताकि Paneer में अच्छे से ग्रेवी एब्जॉर्ब भी हो जाए और ग्रेवी और भी ज़्यादा स्मूथ बन जाए। तो बस सब्ज़ी देख सकते हैं ऑलमोस्ट रेडी है। और बिल्कुल लास्ट में हम इसमें डालेंगे Kasuri methi. Kasuri methi ऐड करने के बाद हम फ्लेम को कर देंगे ऑफ और बस सब्ज़ी हमारी रेडी है सर्व करने के लिए। अगर रेसिपी आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर ये रेसिपी फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो प्लीज़ पेज को फॉलो करना नहीं भूलें। इस रेसिपी को चावल या नान रोटी कैसे भी सर्व कर लें।